सिद्धु मुसेवाला की हत्या का मास्टर माइंड सचिन बिश्णोई भारतिय एजंसी के हाथ लग चुका है उसे अजरबैजान से भारत डिपोर्ट कर दिया गया है सचिन बिश्णोई को पकड़े जाने के बाद एक बार फिर से उन गैंक्स्टर को भारत वापस लाए जाने की मांग सोर पकड़ चुकी है जो विदेशों में छुपकर भारत के खिलाफ साजिश रचते हैं हमारे देश में वारदात को अंजाम देते हैं नमस्का, मैं हूँ गोहित कौशिक आपके साथ इंडिया टीवी एक्स्प्लेनर में जानेंगे फॉरण में अड़्डा जमाए Most Wanted Gangsters के बारे में केंद्र सरकार ने अप्रेल में एक लिस्ट तयार की थी इन Gangsters की 28 नाम इसमें शामिल है जो हमारे देश में अपराद करते हैं लोगों की चान लेते हैं वसूली रंगदारी इनका धंदा है इन में से 9 कैनेडा में और 5 अमेरिकी जमी पर है सबसे पहले बात करते हैं अमेरिका में छुपे गेंग्स्टर्स के बारे में पोल्डी बराग ये नाम तो आपने नाजाने कितनी बार सुना होगा लेकिन इसके अलावा हर्जोस सिंग्गिल, दर्मनजी सिंग, अमरित बल अमेरिका में रहकर भारत में अपने नापाक मनसूबों को अंजाम दे रहे हैं अनमौल विश्णोई, जो की मूसे वाला हत्यकान में आरोपी है वो भी अमेरिका से ही अपने गोरक धंदे ओपरेट करता है ये लोरेंस विश्णोई का भाई है इस पर आतंकी हमलों को अंजाम देने के साथ फिल्मी दुनिया और कॉपरेट वर्ल्ड से जुड़े लोगों की टार्गेट किलिंग्स का भी आरोप है हाला कि कुछ महीने पहले कीनिया में इसकी डिटेन होने की खबर आई थी अब बात करते हैं कैनेडा में छुपे भारत के गुनेगारों के बारे में इस लिस्ट में कई खालिस्तानी आतंकियों के नाम भी शामिल है गांडी में होने की खबर है गेंग्स्टर राजेश कुमार ब्राजील को अपना ठिकाना बनाय हुए है मनपरीश सिंग फिलिपियन से भारत में ओपरेट करता है सुप्रीश सिंग चर्मनी में है कुर्जन सिंग औस्टेलिया में रह रहा है और रमंजीस सिंग के हॉंग कॉंग में छिपे होने की खबर है